सभी पेरेंट्स और डियर स्टूडेंट्स को मेरी गुड मॉर्निंग। मैं मैथ लेक्चरर Devi Singh आज आपके लिए लेकर के आया हूँ डिफ्रेंसिएशन की एक्सरसाइज 7.7। डिफ्रेंसिएशन का इस वीडियो में एट्थ पार्ट इसमें कराया जाएगा। सभी ध्यान से देखना, वीडियो को लाइक करना और चैनल को सब्सक्राइब कर देना, जिससे समय समय पर हमारे नोटिफिकेशंस आप तक पहुंच सकें। देखिए example first, find d y over d x if x equal to two a t square comma y equal to four a t. यहाँ से आपको डी वाई और डी एक्स निकालना है। कैसे निकलेगा बता देते हैं आपको। मैंने आपको पहले भी बताया था कि यदि आपका x equal to, जैसे यहाँ पर दिया हुआ है x equal to two a t square, ये दिया हुआ है, तो हम यहाँ देखते हैं कि राइट हैंड साइड में हमारा जो वेरिएबल है वो क्या है। इसके राइट हैंड साइड में जो वेरिएबल है वो t है, तो इसका डिफ्रेंसिएशन हम विद रेस्पेक्ट टू t करेंगे। क्या करेंगे? With respect to t। तो x का differentiation with respect to t क्या होगा? Dx over d t equal to two को आगे ले आएंगे और टू में से एक कम कर दिया जाएगा। पावर में इसमें पावर में से हम एक कम करते हैं, क्या हो जाएगा ये फोर ए टी आपका आ जाएगा इक्वेशन फर्स्ट। अगेन सेकंड जो कंडीशन दी हुई है y equal to four a t दिया हुआ है, तो यहाँ से हम differentiation with respect to t करेंगे, d y over d t, ये फोर ए आपका हो जाएगा। इक्वेशन सेकंड मान लेना। From equation first and second d y over d x, जब d y over d x आप निकालोगे तो d y over d t तो ऊपर रहेगा और d x over d t की वैल्यू नीचे रहेगी। जैसे डी टी से डी टी क्या हो जाएगा, यहाँ से कैंसिल हो जाएगा, तो ये d y over d x ही आपका आ जाएगा। परंतु बट डी टी को डी टी से कैंसिल करके आपको नहीं दिखाना है, सीधे ये आपको ध्यान रखना है कि ऊपर आपका d y over d t आता है और नीचे आपका d x over d t. तो d y over d t की वैल्यू ऊपर आ जाएगी फोर ए और या नीचे d x over d t की value four a t, four a से फोर ए कैंसिल हो जाएगा वन अपॉन वन बार, तो ये वन बाई टी आपका आंसर आ जाएगा। सेकंड क्वेश्चन है, देखिए सेकंड में क्या दिया हुआ है, here x equal to one minus t square over one plus t square, ये आपका दिया हुआ है, आपको पता है। पी अपॉन क्यू फॉर्म में कोसाइंट रूल लगेगा, denominator one plus t square, differentiation of numerator minus numerator, differentiation of denominator upon square of denominator, ये आपका आ जाएगा। डिफरेंशिएशन खोलिए इसका, one plus t square, one minus t square का माइनस टू टी, ये आपका सेम है ही, वन प्लस टी स्क्वायर का टू टी ओवर डिनोमिनेटर का स्क्वायर आपका है ही यहाँ। नेक्स्ट टू टी यहाँ से भी और टू टी यहाँ से भी, दोनों जगह से कॉमन है, माइनस का टू टी कॉमन ले लिया, अंदर क्या आया one plus t square plus one minus t square, t square से टी स्क्वायर कैंसिल हो जाएगा, तो माइनस के four t over one plus t square का स्क्वायर, तो ये आपकी इक्वेशन फर्स्ट आपकी आ जाएगी। सिमिलरली इसी तरीके से सेकंड इक्वेशन आपकी दी हुई है y equal to two t over one plus t square, तो यहाँ भी आप कोसाइंट रूल लगाओगे, denominator differentiation of numerator minus numerator differentiation of denominator square of denominator. फिर आप इसको सॉल्व करोगे, जब हम इसे सॉल्व करेंगे तो हमारे पास आ जाएगा, देखिए ध्यान से, हमने इसको माना था इक्वेशन फर्स्ट, फिर यहाँ देखिए टू टी का डिफ्रेंशिएशन टू हो जाएगा, माइनस टू टी यहाँ है ही, वन प्लस टी स्क्वायर का डिफ्रेंशिएशन टू टी और स्क्वायर ऑफ डिनोमिनेटर ये आ जाएगा हमारा। क्या करते हैं, अब इसे हम सॉल्व करेंगे तो ये हमारा आ जाएगा टू, टू वन जा टू, टू टी स्क्वायर प्लस का और माइनस का फोर टी स्क्वायर, तो माइनस का टू टी स्क्वायर आएगा और स्क्वायर ऑफ डिनोमिनेटर आपका है ही, टू ऊपर से कॉमन आ जाएगा, टू कॉमन ले चुके हैं, one minus t square over one plus t square का स्क्वायर, इसे आप इक्वेशन मानोगे second. From equation first and second निकालना है हमें d y over d x equal to, तो ऊपर फंक्शन आएगा आपका d y over d t और नीचे आपका आएगा d x over d t. तो d y over d t आपका कहाँ है, d y over d t आपका ये है, यहाँ हम इसको लिख, लिख देंगे, अपॉन में आएगा d x over d t, तो इसका क्या हो जाएगा, नीचे वाली संख्या का रेसिप्रोकल हो जाएगा, तो इससे ये क्या होगा, यहाँ कैंसिल हो जाएगा, टू से ये टू बार कैंसिल हो जाएगा, यहाँ फोर तो क्या आएगा ऊपर माइनस रहे है ही यहाँ, one minus t square over two t, ये आपका आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। Here x equal to two a over one plus t square, क्या करना है, टू ए आपका constant, one plus t square, इसका आपको डिफ्रेंशिएशन करना है। कैसे करोगे, हो जाएगा। देखिए वन प्लस टी स्क्वायर की पावर वन है, ऊपर जाएगी आपकी पावर माइनस वन बनेगी। तो जब हम इसका डिफ्रेंशिएशन करेंगे माइनस आ जाएगा आगे, वन प्लस टी स्क्वायर की पावर माइनस टू आपकी हो जाएगी और टी स्क्वायर का डिफ्रेंशिएशन आपका टू टी हो जाएगा। कितना हो जाएगा? Two T. क्या आया ये? माइनस के two t upon one plus t square, one plus t square का स्क्वायर, तो ये आपका आएगा। यहाँ फिर देखिए दिया क्या है, टू ए और दिया हुआ है आपको, कितना दिया हुआ है? टू ए। तो टू ए से और मल्टीप्लाई कर देंगे हम इसे। जब टू ए से आप मल्टीप्लाई करोगे तो minus four eighty upon one plus t square का स्क्वायर, इस तरीके से इसका डिफ्रेंशिएशन हो जाएगा और इसे हम इक्वेशन फर्स्ट मान लेंगे। Again y equal to two a square over one plus t square, फिर ये कांस्टेंट है, इसको ऊपर ले जाएंगे, इसका भी डिफ्रेंशिएशन सिमिलरली इसी तरीके से कर देंगे, ये आपकी इक्वेशन सेकंड हो जाएगी। अब क्या करोगे, so d y over d x equal to d y over d t ऊपर, d x over d t नीचे। डी वाई और डी टी की वैल्यू ये है, सेम आ गई। जब इसके अपॉन आप d x over d t करोगे तो इसका रेसिप्रोकल हो जाएगा। क्या करना है, इससे ये कैंसिल हो जाएगा, फोर से फोर कैंसिल हो जाएगा यहाँ, और टी से टी कैंसिल हो जाएगा आपका, एक ए से एक ए बार कैंसिल हो जाएगा, और यहाँ माइनस से माइनस कैंसिल हो जाएगा, सारा कुछ कैंसिल हो जाएगा और ये आपका इक्वल टू ए आ जाएगा। यही आपका आंसर होगा। नेक्स्ट, नेक्स्ट क्वेश्चन आपका देखते हैं। Here x equal to three eighty over one plus t square. Students सभी में आपको कोसाइंट रूल का यूज करना है, जो भी क्वेश्चन आपका पी अपॉन क्यू की फॉर्म का है। तो आप यहाँ कोसाइंट रूल का यूज करिए। कैसे? Denominator differentiation of numerator minus numerator differentiation of denominator square of denominator. Calculation कर लेंगे हम इसकी, बड़ी बात नहीं है। कैलकुलेशन करने के बाद ये आएगा, इसको हम सॉल्व करेंगे, थ्री ए माइनस के सिक्स एटी स्क्वायर प्लस के थ्री एटी स्क्वायर, तो माइनस के थ्री एटी स्क्वायर, और स्क्वायर ऑफ डिनोमिनेटर है ही, थ्री ए कॉमन ले लिया और आप इसको मान लेंगे equation number first. Similarly solve करिए, y equal to three eighty square over one plus t square. Quotient rule इसमें आप लगाओगे, लगाने के बाद में आपका ये आ जाएगा, इक्वेशन आपकी सेकंड आ जाएगी। From equation first and second d y over d x, देखिए d y over d x, जब आप d y over d x करोगे तो क्या आएगा, ये यहाँ से आपकी इक्वेशन फर्स्ट थी, यहाँ से आपकी इक्वेशन सेकंड, तो d y over d t इसकी वैल्यू आगे और इसकी वैल्यू जब नीचे लिखी जाएगी तो इसका रेसिप्रोकल हो जाएगा, तो इससे ये कैंसिल हो जाएगा, थ्री ए से ये टू बार कैंसिल हो जाएगा, तो एक ऊपर क्या आएगा टू टी और नीचे क्या आया आपका वन माइनस टी स्क्वायर। ये आपका आंसर है। सभी क्वेश्चन एक जैसे हैं। फर्स्ट फंक्शन से d y over d t निकालोगे, सेकंड फंक्शन से d x over d t निकालोगे। इसमें फर्स्ट फंक्शन का सेकंड फंक्शन का सिस्टम क्या होता है कि आप फर्स्ट फंक्शन के का भी डिफ्रेंशिएशन कर सकते हो पहले और सेकंड फंक्शन का भी, आगे पीछे किया जा सकता है। इससे क्वेश्चन में कोई भी डिफरेंस आने वाला नहीं है। फिफ्थ पार्ट है आपका, हेयर एक्स इक्वल ये दिया हुआ है, ए को आगे ले लिया जाएगा, कांस्टेंट है, quotient rule, denominator differentiation of numerator minus numerator differentiation of denominator square of denominator. इसके बाद में सॉल्व किया ये हमने, क्या आया टू ए टी। देखो ए तो यहाँ है ही, पूरे के बाहर है ए, तो टू टी यहाँ से भी कॉमन ले लिया, टू टी यहाँ से भी कॉमन ले लिया, तो one minus one minus t square minus minus plus one plus t square, t square से टी स्क्वायर कैंसिल हो जाएगा, वन और वन आ जाएगा टू। अब यहाँ ध्यान से देखिए, वन और वन हुआ टू, टू टू जा फोर, फोर एटी over one minus t square का होल स्क्वायर। तो ये आपका आ जाएगा स्टूडेंट्स इक्वेशन फर्स्ट। अब जो आपका सेकंड जो फंक्शन है क्या है, y equal to two t over one minus t square. क्या करोगे, डिफ्रेंशिएशन करोगे with respect to t, quotient rule आपको लगाना है, बार बार बता चुके हैं, सॉल्व हो जाएगा। सॉल्व होकर के आपकी इक्वेशन सेकंड आपकी बन जाएगी। From equation first and second d y और d x equal to d y और d t over d x over d t. तो डी वाई और डी टी आपका ये हुआ, d x over d t आपका ये हुआ, इससे ये आपका कैंसिल हो जाएगा, टू से ये टू आर कैंसिल हो जाएगा, आया क्या one plus t square over two a t, ये आपका आंसर है। नेक्स्ट देखिए एग्जाम्पल फर्स्ट का सिक्स्थ पार्ट है ये, लेट एक्स इक्वल टू, हम इसको अंडर रूट के अंदर जो वैल्यू दी हुई है उसकी जगह हम यू मान लेते हैं, तो ये आ जाएगा where u equal to t square minus one over t square plus one. तो आपका ये आएगा ए अंडर रूट यू, यहाँ पर ये क्या आ जाएगा ए अंडर रूट यू, तो यहाँ से d x over d u निकलेगा। फिर देखिए यहाँ से आपका d u over d t निकलेगा, तो हम पहले इसका भी कर सकते हैं और इसका भी कर सकते हैं, ये आपकी मर्जी की बात है, आपकी ये इच्छा है कि आप किस फंक्शन का पहले करते हो। तो d over d t p upon q form है ये, Denominator differentiation of numerator minus numerator differentiation of denominator, square of denominator. Two t common, t square से टी स्क्वायर कैंसिल हो जाएगा, वन और वन टू, टू टू जा four t, square of denominator आपका है ही। D x over d t कैसे निकालोगे, D x over d u और d u over d t ऐसे निकलेगा। D x over d t कैसे निकलेगा, d x over d u multiply d u over d t, तो d x over d u, d x over d u यहाँ से निकलेगा ए, और अंडर रूट यू का जो फॉर्मूला होता है वो आपको पता ही है, वन बाई टू you की power minus one by two. और यहाँ पर d u over d t का अभी हम निकाल चुके हैं, यहाँ से ये यहाँ आ जाएगा। इसके बाद में देखिए students, a over two, u की जगह यू की value minus one by two था, नीचे आ गया प्लस का हो गया, और वन बाई टू का मतलब अंडर रूट हो गया, और ये आपका है ही। अब क्या करेंगे, ये टू बार कैंसिल हो जाएगा यहाँ पर, तो टू एटी आएगा। Under root t square plus one को हम ऊपर ले जाएंगे, ऊपर ले करके जाएंगे तो वन बाई टू पावर होगी, इसे नीचे लाएंगे ये थ्री बाई टू हो जाएगा, और ये आपका टी स्क्वायर माइनस वन का अंडर रूट यहाँ रहेगा ही। तो ये आपकी इक्वेशन फर्स्ट हो जाएगी। नेक्स्ट आगे चलते हैं हम, देखिए y की जो वैल्यू है, y की वैल्यू यहाँ पर क्या दी हुई है, a t under root t square minus one over t square plus one, ये दिया हुआ है। T a under root t square minus one over t square plus one. तो ये जो वैल्यू थी टोटल, ये x की वैल्यू थी, इसका मतलब ये टी एक्स आपका बन गया। क्या बन गया ये टी एक्स। इसका डिफ्रेंसिएशन हम कर ही चुके हैं। क्या करोगे, डी वाई और d t equal to t first differentiation of second d x over d t plus second x, और टी का आ जाएगा आपका वन। तो टी आपका है ही, d x over d t हम निकाल चुके हैं, प्लस एक्स की वैल्यू आपकी ये है ही। सॉल्व करते हैं, टू ए टी स्क्वायर, टी की मल्टीप्लाई यहाँ हो जाएगी। इसके बाद में ये आपका है ही कोई बाकी, इसके ऊपर अंडर रूट अलग लगा दिया और इसके ऊपर अंडर रूट अलग लगा दिया। नेक्स्ट आगे देखते हैं क्या आएगा, ए यहाँ भी है यहाँ भी है ए, दोनों जगह ए दिया हुआ है, ए बाहर आ चुका है। अब करना क्या है, टी स्क्वायर यहाँ देखिए इसका ये हमने एलसीएम ले लिया है। आपको पता है जब बीच में प्लस या माइनस होता है तो किसी भी फंक्शन का एलसीएम लिया जाता है। तो एलसीएम आपका ये आ चुका है, under root t square minus one into t square plus one की पावर थ्री बाई टू, ये आपका आ चुका है। तो ये आपका आया, ए कॉमन पहले हो चुका है, तो ये आपका टू टी स्क्वायर यहाँ से आ जाएगा। Under root t square plus one से एक पावर कैंसिल हो जाएगी, हाफ पावर बचेगी इसकी, और यहाँ पर टी स्क्वायर माइनस वन है ही और ये टी स्क्वायर प्लस वन आ जाएगा। इसके बाद में देखिए करना क्या है, ए बाहर है ही, अंदर इसे हम सॉल्व कर देंगे, टी की four plus two t square minus one ये आपका आ जाएगा। सिंप्लीफाई कर लेना, मल्टीप्लाई करना सीधा हो जाएगा। ये आपका सेम है। इससे आगे डी वाई और डी एक्स कैसे निकलेगा, डी वाई और d t over d x over d t. तो डी वाई और डी टी ये है, D x over D T आपकी ये। कैंसिल क्या होता है, कैंसिल में एक तो ये कैंसिल हो जाएगा, उसके बाद में ए से ए कैंसिल हो जाएगा, उसके बाद में टी स्क्वायर प्लस वन की थ्री बाई टू से ये भी कैंसिल हो जाएगा, उसके बाद कुछ भी कैंसिल नहीं होता तो ऊपर ये आ जाएगा, डिनोमिनेटर में आपका टू आ जाएगा और यही आपका आंसर रहेगा। ये देखिए यहाँ पर मैंने आपको बताया था सब कुछ कैंसिल हो जाएगा। देखो दोबारा देख लीजिए, इससे तो ये पूरा कैंसिल हुआ, ए से आपका ए कैंसिल हो गया, ऊपर ये और नीचे टू टी, ये आपका आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या है। देखिए seventh part, here x equal to t plus one over t की पावर ए, इसका हम डिफ्रेंशिएशन करेंगे d x over d t. पहले हम पावर का करेंगे, टी का वन हो जाएगा, वन अपॉन टी का minus one over t square हो जाएगा। फिर हम इसको इक्वेशन फर्स्ट भी आप ले सकते हो। इसके बाद में y की जो वैल्यू आपकी, y की वैल्यू a की power t plus one over t, तो एक पावर x का डी वाई डी टी एक पावर x का हो जाएगा आपका एक पावर x log ए और टी का वन और वन ओवर टी का minus one over t square हो जाएगा। डी वाई डी एक्स निकालोगे सीधा, डी वाई डी टी ऊपर, D x over D T नीचे। कैंसिल कुछ होता है कर दो, ये आपका कैंसिल हो जाएगा। इसके बाद में ए की power t plus one over t है ही, लॉग ए आपके पास है। यहाँ पर क्या करोगे, a t plus one over t की पावर ए माइनस वन, क्या हो जाएगा, ए माइनस वन है ही यहाँ, तो ये तो ऊपर वाला तो कैंसिल हो चुका है, ये यहाँ से आ जाएगा और ये ऊपर से आ जाएगा, तो ये आपका आ चुका है, ये कैंसिल हुआ बस, ये कैंसिल होने के बाद ये आ चुका है। नेक्स्ट आगे चलते हैं, आंसर ही ये होगा। क्वेश्चन नंबर सेकंड आपका, if x equal to one minus t square और one plus t square, d x over d t आप यहाँ से निकालोगे students, quotient rule, denominator differentiation of numerator minus numerator differentiation of denominator square of denominator, ये आपका आ जाएगा। यहाँ से माइनस टू टी कॉमन ले लिया जाएगा, तो one plus t square minus two t बाहर चला गया, one minus t square, t square से टी स्क्वायर क्या हुआ, कैंसिल हो चुका है, वन और वन हो गया टू, टू टू जा फोर, माइनस फोर टी over denominator का स्क्वायर आपका है ही, तो ये आपका जो आएगा ये आपकी इक्वेशन फर्स्ट मान ली जाएगी। Y equal to two t over one plus t square है, फिर वही कोसाइन रूल लगेगा, लगा देना, denominator differentiation of numerator minus numerator differentiation of denominator square of denominator, solve करेंगे आपका ये आ जाएगा। From equation first and second d y over d t यहाँ, d x over d t का रेसिप्रोकल यहाँ, सब कैंसिल हो जाएगा। ये क्या क्या कैंसिल होगा, ये कैंसिल हो जाएगा टू से, ये फिर ये टू बार कैंसिल हो जाएगा टू बार, तो ये आया one minus t square over minus two t, ये आपका आंसर है। नेक्स्ट और भी कुछ इसमें पूछा है शायद, कोई प्रूफ वगैरह करना है, क्या करना है देखा नहीं मैंने, देखिए ये आपको प्रूव करना है, डी वाई और d x plus x over y equal to zero आपको लाना है। तो अब क्या है, इसमें वैल्यू पुट कर देते हैं, कोई बात नहीं है। तो यहाँ डी वाई और डी एक्स देखते हैं, पहले एक्स और वाई निकालिए, एक्स की वैल्यू ये, वाई की वैल्यू जो दी हुई थी ये थी, परंतु ये अपॉन में आने के कारण रेसिप्रोकल हो जाएगा, इससे ये कैंसिल हो जाएगा, तो one minus t square over two t आया। अब आप लेफ्ट, लेफ्ट हैंड साइड लोगे तो डी वाई और d x, d y और डी एक्स ये है आपका minus into one minus t square over two t plus x over y, x over y अभी निकला ये आया, दोनों कैंसिल हो जाएंगे एक जैसे, equal to zero equal to R H S. Next ये है क्वेश्चन नंबर थर्ड आपका, क्या दिया हुआ है, फाइंड डी वाई और डी एक्स वेयर। आप ये समझिए कि जो हमारा चेन रूल होता था उसमें तो हम मल्टीप्लाई में करते थे दोनों फंक्शनों का डिफरेंशिएशन, इसमें हम डिवाइड में करते हैं पैरामीट्रिक फंक्शन में, ये आपको ध्यान रखना है। तो x equal to sine two t, तो x equal to sine two t, तो d x over d t cos two t और टू टी का टू आ गया, y equal to two cos t, d y और डी टी आ जाएगा माइनस टू साइन टी। उसके बाद में डी वाई और डी एक्स क्या करोगे, d y d t over d x over d t, two से टू कैंसिल हो जाएगा, यहाँ पर minus sine t over cos two t आपका आंसर है ये। नेक्स्ट Here x equal to a cos cube theta, तो d x over d theta, पहले पावर का three a cos square theta, cos का माइनस साइन हो जाएगा, ये है तो minus three a cos square theta sine theta. Y की वैल्यू ये है, पावर की खोलोगे डी वाई और d theta, three a sine square theta और फिर साइन का हो जाएगा कॉस थीटा। डी वाई और डी एक्स, डी वाई और डी थीटा की वैल्यू ऊपर और डी एक्स और डी थीटा की वैल्यू नीचे। थ्री ए से थ्री ए कैंसिल, और कुछ कैंसिल होता है, एक कॉस से एक कॉस, एक साइन से एक sine, sine upon cos tan होता है, माइनस आगे लगा हुआ ही है, तो ये आपका यहाँ से जो आएगा d y over d x आ जाएगा। Next x equal to a sec theta, तो d x over d theta, a sec theta का sec sec theta tan theta हो जाएगा, b equal to sorry y equal to b tan theta, तो ये वाई की वैल्यू जो दी हुई है बी टेन थीटा, इसका डिफ्रेंसिएशन किया जाएगा, तो डी वाई और d theta, b tan theta का डिफ्रेंसिएशन सेक स्क्वायर थीटा, फिर वही डी वाई और डी एक्स, डी वाई और d theta over d x over d theta, d y और डी थीटा जो आपका है वो आपका बी सेक स्क्वायर थीटा है यहाँ पर, और डी एक्स और डी थीटा ये है, यहाँ एक सेक से एक सेक कैंसिल हो जाएगा, तो बी सेक थीटा और ए टेन थीटा। उसके बाद में देखिए बी अपॉन ए, सेक होता कॉस का उल्टा वन ओवर कॉस, और टेन का उल्टा हो जाएगा कॉट, और कॉट होता कॉस अपॉन साइन, कॉस से कॉस क्या हो जाएगा कैंसिल हो जाएगा, तो b upon a sine theta, sine किसका उल्टा होता है कोसेक का, तो b upon a cosec theta answer है आपका। नेक्स्ट इसमें here x equal to a sec cube theta, इसका डिफ्रेंसिएशन आप करोगे डी एक्स और डी थीटा, पहले पावर का हो गया, सेक का sec theta tan theta, three a sec cube theta tan theta आपका आ चुका है, इक्वेशन फर्स्ट मान लेना। Y equal to b tan cube theta, b तो बी रहेगा ही, थ्री आगे आ जाएगा, थ्री टेन स्क्वायर थीटा और टेन थीटा का sec square theta, three b sec square theta tan square theta, ये आपका सेकंड हो जाएगा। क्या करना है स्टूडेंट्स, डी वाई और डी एक्स निकालना है इसके बाद में, तो डी वाई और d theta over d x और डी थीटा, ऊपर की वैल्यू ऊपर और नीचे की वैल्यू नीचे, कैंसिल होता है कुछ, थ्री से थ्री कैंसिल हो जाएगा, उसके बाद में एक टेन से एक टेन कैंसिल हो जाएगा, सेक स्क्वायर से सेक बार ये हो जाएगा, तो b over a tan theta over sec theta. क्या किया है आगे, टेन क्या होता है, sine theta over cos theta, और सेक क्या होता है, one over cos theta. Cos से कॉस कैंसिल हुआ तो साइन आ गया, ये आया साइन, ठीक। तो यहाँ सीधा आ जाएगा b over a sine theta, answer है आपका। नेक्स्ट फोर्थ है आपका, फाइंड डी वाई और d x when x equal to two cos square theta comma y equal to two sine square theta. बात वही है पहले वाली, हेयर एक्स इक्वल टू क्या है, टू कॉस स्क्वायर थीटा है, डी एक्स और डी थीटा, टू टू जा फोर हो जाएगा, टू टू जा क्या हो जाएगा फोर, टू टू जा फोर होने के बाद में फिर देखिए क्या आने वाला है, उसके बाद में आपका आएगा, इसकी कैलकुलेशन की जाएगी नीचे की भी, यदि मल्टीप्लाई हो रहा है तो मल्टीप्लाई करेंगे, और उसके बाद में आपका आ जाएगा, देखिए टू टू जा four cos theta minus sine theta, इसके बाद में टू टू जा फोर हो गया, साइन थीटा कॉस थीटा हो गया टू, अब यहाँ वाई की value two sine square theta, d y और डी थीटा यहाँ से आ जाएगा, टू टू जा फोर, दिखाया नहीं वैसे इसने टू इंटू टू लिख दिया है, two sine theta sine theta cos theta, two two जा four sine theta cos theta. उसके बाद में डी वाई और D D x, D Y और डी थीटा ऊपर और डी एक्स और डी थीटा नीचे, तो ये ऊपर आ गया ये नीचे आ गया, सारा कुछ कैंसिल हो जाएगा वन बार, तो माइनस वन आपका आंसर आ जाएगा यहाँ से। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, here x equal to a into one plus cos theta implies d x over d theta minus a sine theta, cos का माइनस साइन होता बाकी जीरो हो जाएगा। वाई इक्वल टू ये है d y d theta, a into theta का वन और साइन थीटा का कॉस थीटा, फिर यहाँ से डी वाई डी एक्स निकालो, d y d theta over d x और डी थीटा नीचे, ए से क्या हो जाएगा कैंसिल हो जाएगा, तो वन प्लस कॉस थीटा क्या होता है two cos square theta by two, और ये क्या होता है माइनस आगे है ही sine theta, two sine theta by two cos theta by two, two से टू कैंसिल हो जाएगा, एक कॉस से एक कॉस कैंसिल हो जाएगा, cos upon sine minus cot theta by two आपका आ जाएगा। नेक्स्ट देखते हैं थर्ड, थर्ड पार्ट्स के लिए, सभी सेम है वैसे।
Here x equal to under root sine two theta, सीधा निकाल दो, one over two under root sine two theta, sine two theta cos two theta, two theta का आपका टू आ चुका है, टू से ये टू कैंसिल हो जाएगा, cos two theta over under root sine two theta. इसे आप इक्वेशन फर्स्ट भी ले सकते हो। इसके बाद में इसका खोलिए, डी वाई डी थीटा, ये आपका क्या आएगा, one over two under root cos two theta, cos का माइनस साइन टू थीटा और टू थीटा का टू, टू से टू यहाँ भी ये क्या हो जाएगा, कैंसिल हो जाएगा, यहाँ ये आ जाएगा। क्या होगा अब, डी वाई डी एक्स निकालना है, d y d theta over d x over d theta. D y और डी थीटा आपका क्या है, डी वाई डी थीटा ये है आपका, d x over d theta का रेसिप्रोकल लिया जाएगा। क्या होगा, कुछ कैंसिल होता है, देखिए ध्यान से, इसमें, इसमें कैंसिल क्या होगा, इसमें कैंसिल कुछ भी नहीं होने वाला है। तो sine two theta upon cos two theta tan two theta हो जाएगा, और साइन अपॉन कॉस जिसके ऊपर अंडर रूट है, under root tan two theta हो जाएगा, इसकी पावर वन, इसकी वन बाई टू, तो टेन टू थीटा की पावर थ्री बाई टू आपका आंसर आ चुका है। नेक्स्ट इसमें देखिए x equal to cos theta minus cos two theta, d x और डी थीटा, थीटा करोगे, कॉस का माइनस साइन थीटा और कॉस टू थीटा का माइनस साइन टू थीटा और टू थीटा का टू आ जाएगा, माइनस माइनस प्लस हो जाएगा। D y d theta sine का कॉस, साइन का cos two theta, two theta का टू हो जाएगा। D y d x, d y d x करोगे, डी वाई डी थीटा ऊपर, डी एक्स और डी थीटा नीचे, और यही आपका आंसर है। नेक्स्ट ये है आपका here x equal to a into cos theta plus theta sine theta, तो डी एक्स और डी थीटा की वैल्यू निकाली, ए तो बाहर है ही, कॉस का माइनस साइन, प्रोडक्ट रूल लगाओ, first differentiation of second plus second differentiation of first, ये आपका आया, कैंसिल हो जाएगा साइन थीटा से साइन थीटा, कितना आया आपका, ए बाहर है ही, थीटा कॉस थीटा आपका आ चुका है। फिर वाई इक्वल टू ये दिया हुआ है, ए तो है ही, साइन का हो गया कॉस, माइनस है, यहाँ पर आप फिर प्रोडक्ट रूल लगा देंगे, लगाने के बाद कुछ कैंसिल हो जाएगा, कॉस से एक कॉस कैंसिल हो जाएगा, क्या आएगा ए थीटा साइन थीटा, तो ये आपका आ जाएगा, क्योंकि माइनस से माइनस भी कैंसिल हो जाएगा, प्लस हो जाएगा, तो ए थीटा साइन थीटा। क्या हुआ, ये आपकी इक्वेशन फर्स्ट थी और ये आपकी इक्वेशन यहाँ सेकंड है। From equation first and second d y over d x equal to d y over d theta over d x over d theta, तो डी वाई और डी थीटा जो आपका है ए थीटा साइन थीटा, और डी एक्स और डी थीटा जो आपका है a theta cos theta, a theta से ए थीटा कैंसिल हो जाएगा, साइन ओवर कॉस टेन हो जाएगा।
नेक्स्ट फिफ्थ क्वेश्चन देखिए, if x equal to y equal to find d y d x, same ऐसे निकलना है। लास्ट में थीटा की जगह आपको पाई बाई पुट कर देना जब इसका सॉल्यूशन आपका आ जाए। आगे देखते हैं, सॉल्व करते हैं इसे, सॉल्व करके पता चलेगा। देखिए चलिए आगे लेकर के इसे, here x equal to a theta minus sine theta, ध्यान से देखना। तो ये तो कांस्टेंट है, थीटा का वन आया और साइन का आ गया कॉस। वाई की वैल्यू ये है, ए का ए, वन का जीरो, साइन थीटा का आ जाएगा इसका माइनस कॉस थीटा का क्या आ जाएगा, कॉस थीटा का माइनस साइन थीटा और माइनस माइनस हो जाएगा प्लस, तो ए साइन थीटा ये आ चुका है। डी वाई और d T, d y over d x निकालने के लिए d y over d theta ऊपर और डी एक्स और डी थीटा नीचे, वैल्यू रख दी। ए से क्या हो गया, कैंसिल हो गया, साइन थीटा और one minus cos theta, formula लगाया two sine theta by two cos theta by two over two sine square theta by two. Two से यहाँ पर टू कैंसिल हो चुका है, एक साइन से एक साइन कैंसिल हो चुका है, cos upon sine cot theta by two. तो ये इसका सॉल्यूशन आया क्या, d y over d x. इसके बाद में थीटा की value pi by two put करोगे तो ये आपका आ जाएगा, जब थीटा बाई टू है तो कॉट पाई बाई फोर हो जाएगा, और tan pi by four one होता है तो कॉट पाई बाई फोर भी आपका वन ही होगा, और यही आपका आंसर है। नेक्स्ट यहाँ दिया हुआ है एक्स इक्वल टू दिया हुआ है तो d x over d t निकल जाएगा, वाई दिया हुआ है डी वाई और डी टी निकल जाएगा, d y d x, d y और डी टी ऊपर और डी एक्स और डी टी नीचे। यहाँ पर स्टूडेंट्स ऊपर से टू कॉमन ले लिया जाएगा, नीचे से टू, टू से टू कैंसिल हो जाएगा हर जगह। Cos t minus cos two t over sine two t minus sine t. इसमें अब आपका सी डी फॉर्मूला लगेगा। कैसे, सीधा सीधी वैल्यू पुट कर दिए, कैलकुलेशन में नहीं किया इसने तो ज़्यादा। At pi by four, pi by four पर वैल्यू निकालिए, cot cos pi by four minus cos pi by two, two से मल्टीप्लाई डिवाइड करके टू आ जाएगा। Sine pi by two minus sine pi by four, cos pi by four one over under root two, cos ninety zero, sine ninety one, sine forty five, one over under root two. ऊपर तो ये है ही आपका जो भी कुछ है, नीचे एलसीएम ले, ले लिया जाएगा इसका। एलसीएम लेने के बाद डिनोमिनेटर से डिनोमिनेटर कैंसिल, तो one over under root two minus one, rationalisation किया जाएगा, under root two plus one, denominator a square minus b square में टू माइनस वन, वन आया अपॉन में, वन को लिखो या मत लिखो। नेक्स्ट आगे देखिए थर्ड है Here x equal to a sine two t into one plus cos two t, तो d x over d d t आ जाएगा, ए बाहर, first differentiation of second, first differentiation of second plus second differentiation of first. Calculation किया है, मल्टीप्लाई की है, मल्टीप्लाई करने के बाद यहाँ कॉस स्क्वायर टू टी आगे ले लिया है, उसके बाद minus sine square two t ले लिया है। यहाँ से हमने टू बाहर चला गया सभी के, ए बाहर है ही आपका, फिर cos two t, cos square two t minus sine square two t क्या हो जाएगा, cos four t plus cos two t, और टू ए आपका है ही। इससे आगे देखिए y equal to b cos two t into one minus cos two t, तो बी तो आपका कांस्टेंट ही है, बाहर रहेगा, first differentiation of second plus second differentiation of first. इसके बाद में इसे सिंप्लीफाई किया गया, सिंप्लीफाई करने पर मल्टीप्लाई हुआ, फिर इसका हमने सिंप्लीफाई कर दिया। उसके बाद में टू साइन फोर टी कैसे आया, two sine two t cos two t, two sine four t आ जाएगा। इसके बाद में देखिए minus two sine two t आ जाएगा, टू साइन टू टी आपका आ जाएगा यहाँ पर। फिर देखिए टू को ले लिया जाएगा common, two b sine four t minus sine two t आपका ये है। अब आप डी वाई और डी एक्स निकालोगे, कैसे निकलेगा डी वाई डी एक्स के लिए, d y over d t over d x over d t, ये वैल्यू रखी जाएंगी, कैंसिल होता है टू से टू कर दो, बाकी आपका आंसर आपके सामने है। नेक्स्ट देखते हैं, यहाँ पर वैल्यू और पुट कर देना, एक्स की जगह pi by four, pi by four put करोगे sine pi by two one होता है, साइन पाई जीरो होता है तो zero minus one, cos pi minus one होता है, कॉस नाइन्टी जीरो होता है, तो it means ये आपका आंसर हो जाएगा बी अपॉन ए, माइनस से माइनस भी आपका कैंसिल हो जाएगा, माइनस से माइनस भी आपका क्या हो जाएगा, ये आपका कैंसिल हो जाएगा। इससे आगे देखते हैं स्टूडेंट्स, देखिए क्या आएगा इसमें। जब इसे हम आगे से देखेंगे तो ये आपका चला जाएगा कहाँ, अगला क्वेश्चन देखिए मैं फिर बता देता हूँ, ये कैंसिल हो जाएगा तो बी अपॉन ए आपका आ जाएगा। एग्जाम्पल सिक्स क्या है, चलिए बढ़ते हैं।
If tan y equal to two t over one minus t square आपका ये दिया हुआ है, a sine x equal to two t over one plus t square दिया हुआ है। Prove that d y over d x equal to one, ये आपका आने वाला है। कैसे करोगे? Here tan y equal to two t over one minus t square आपका दिया हुआ है। टेन को राइट हैंड साइड में ले जाएंगे तो y equal to tan inverse two t over one minus t square. Putting करेंगे, putting t equal to tan theta, theta की वैल्यू टेन इनवर्स टी आ जाएगी। जहाँ कहीं भी आपको टी दिखाई देता है वो टेन थीटा रख दिया जाएगा। Tan inverse two tan theta और one minus tan square theta, tan two theta होता है, टेन इनवर्स से tan cancel, two theta, theta की जो वैल्यू है वो यहाँ से निकलेगी टेन इनवर्स टी। तो टू टेन इनवर्स टी आया, तो टू तो आपका टू है ही, टेन इनवर्स का formula one over one plus t square आपका आ जाएगा और ये आपकी इक्वेशन फर्स्ट हो जाएगी। फिर साइन एक्स इक्वल टू ये दिया हुआ है, क्या करोगे, साइन को इधर ले जाओ, sine inverse two t over one plus t square आपका आना ही है। क्या करोगे, यहाँ पर टी की जगह टेन थीटा पुट कर लिया जाएगा पहली ही तरह। Putting t equal tan theta implies theta equal to tan inverse t. इससे आगे देखिए क्वेश्चन आगे बढ़ाते हैं, ये आ चुका है सारा कुछ, देखिए ये आ गया। ये किसके इक्वल होता है, साइन टू थीटा के, साइन इनवर्स से sine cancel, two theta, theta की वैल्यू क्या है tan inverse t, tan inverse t का जब आप करोगे यहाँ differentiation d x over d t, तो टू तो टू ही रहेगा, टेन इनवर्स टी का आ जाएगा one over one plus t square, ये आ चुका है। D y d x, d y d t ऊपर और डी एक्स ओवर डी टी नीचे, सारा कुछ कैंसिल हो रहा है वन बार, तो ये आपका यह वन आ जाएगा आंसर। नेक्स्ट सेकंड पार्ट क्या दिया हुआ है, x equal to a into t plus one by t implies d x over d t. A का ए रहेगा, टी का वन, वन ओवर टी का minus one over t square, LCM ले लिया है तो ये आ चुका है आपका। वाई की वैल्यू ये थी, डी वाई डी टी, इसका ये आ चुका है एलसीएम लेकर के। क्या होगा, ये फर्स्ट, इसे आप मान सकते हो second, from first and second से d y d x equal d y over d t over d x over d t, तो डी वाई डी टी ये और डी एक्स ओवर डी टी का रेसिप्रोकल, टी स्क्वायर से टी स्क्वायर कैंसिल, ए से a cancel, t square plus one over t square minus one आपका आ जाएगा।
उसके बाद में स्टूडेंट्स क्या करना है, एक्स ओवर वाई, एक्स की वैल्यू ऊपर वाई की वैल्यू नीचे, ए से ए कैंसिल हो जाएगा, टी स्क्वायर प्लस वन ऊपर, टी स्क्वायर माइनस वन नीचे, और टी से जो टी एलसीएम लिया जाएगा वो भी यहाँ से कैंसिल हो जाएगा। तो d y over d x आपका आ चुका है और एक्स ओवर वाई भी आपका आ चुका है। इसके बाद हम क्या करेंगे, देखिए from equation first and second ये आपको प्रूव करना था कि d y over d x equal to x upon y, ये ही आपको लाना था और दोनों ये इक्वल है from equation first and second से। उसके बाद में देखिए एग्जाम्पल सेवन क्या दिया हुआ है, find d y और d x when x equal to log t दिया हुआ है प्लस साइन टी दिया हुआ है, वाई इक्वल टू ई की पावर टी दिया हुआ है प्लस कॉस टी दिया हुआ है। तो क्या करते हैं, फर्स्ट से हम d x over d t निकाल देते हैं। तो यहाँ से d x over d t, log t हो जाएगा वन बाई टी और साइन टी हो जाएगा कॉस टी। इसके बाद में आप देखना क्या आता है, देखिए ये आपका हो चुका है y इक्वल टू ई की पावर टी, तो ई की पावर टी का डिफ्रेंशिएशन तो ई की पावर टी होता है, कॉस का हो जाएगा माइनस साइन, ये आ चुका है। D y d x, d y और डी टी ऊपर और डी एक्स और डी टी नीचे। यहाँ से देखिए क्या होगा, वन ओवर टी था, टी नीचे एलसीएम ले, एलसीएम लेकर के ऊपर पहुंचा देंगे, टी ऊपर पहुंचा तो ये आएगा one plus t cos t और यही आपका आंसर रहेगा। नेक्स्ट देखते हैं, बढ़ाइए क्वेश्चनों को आगे। तो इसमें here x equal to e की power t into sine t plus cos t, तो d x over d t आपका निकलेगा। First differentiation of second plus second differentiation of first. E की पावर टी पूरे में कॉमन है, इसके बाद में साइन टी से साइन टी कैंसिल हो जाएगा, कॉस टी और cos t two cos t हो जाएगा, तो ये आपका फंक्शन बन जाएगा सीधा। वाई इक्वल टू ये दिया हुआ है, तो डी वाई ओवर डी टी, देखिए d y over d t, तो इसका डिफ्रेंसिएशन भी विद रेस्पेक्ट टू टी है, तो ई की पावर टी इंटू साइन का कॉस, कॉस का माइनस साइन तो प्लस साइन हो जाएगा। First differentiation of second plus second differentiation of first, e power t का ई पावर टी कर दिया है। ई पावर टी को एक बार और कॉमन ले लेते हैं, ई की पावर टी को, तो यहाँ क्या आएगा, cos t plus sine t plus sine t minus cos t, cos t से कॉस टी क्या हो जाएगा, कैंसिल। साइन टी और साइन टी क्या आया, ये आएगा टू साइन टी और ई की पावर टी यहाँ है ही, तो डी वाई डी एक्स क्या आएगा, d y over d t upon d x over d t क्या होगा, टू से टू कैंसिल, ई की पावर टी से ई की power t cancel, sine t over cos t क्या हो जाएगा, टेन टी आपका हो जाएगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या आता है। देखिए सेकंड पार्ट है, सेम ऐसा ही है, बस x equal to a e की power theta sine theta minus cos theta. A आपका क्या है, कांस्टेंट है, सेम रहेगा। फर्स्ट ई की power theta differentiation of second plus second differentiation of first. E की पावर थीटा यहाँ भी है, यहाँ भी है, कॉमन ले लेते हैं, ये कॉमन ले लिया। Cos theta plus sine theta plus sine theta minus cos theta, cos से कॉस क्या हो जाएगा, कैंसिल हो जाएगा। Sine theta plus sine theta two sine theta आपका हो जाएगा और ए ई की पावर थीटा आपका है ही। आगे देखिए y equal to दिया हुआ है ए ई की power theta into sine theta plus cos theta, sorry sine theta ही है दोनों जगह, तो ए ई की power theta sine theta plus sine theta क्या हो जाएगा, देखिए डी वाई और डी थीटा, ए का a first differentiation of second, sine का हो जाएगा कॉस, यहाँ पर ये कॉस थीटा है देख लेना, यहाँ पर ये क्या है कॉस, कॉस का माइनस साइन हो जाएगा plus second into differentiation of first, e की पावर थीटा का ई की पावर थीटा ही रहेगा। मतलब कह रहा हूँ मैं इस साइन की जगह कॉस थीटा है आपका क्वेश्चन में, मिस्टेक दी हुई है। अब आप ए की पावर थीटा बाहर है, साइन से sine cancel, cos theta cos theta two cos theta और ए ई की पावर थीटा आपका है ही, तो ये इक्वेशन बन गई आपकी डी वाई डी थीटा की और d x over d theta की। अब क्या करोगे, d y over d x क्या आएगा, d y over d theta over d x over d theta, तो डी वाई डी थीटा ऊपर, डी एक्स ओवर डी थीटा नीचे, टू ए ई की पावर थीटा ये कैंसिल हुआ, कॉस अपॉन साइन कॉट आ चुका है, आपका आंसर है। आगे चलते हैं, here x equal to e की power theta into theta plus one over theta. फिर देखिए d x over d theta कैसे होता, first differentiation of second plus second differentiation of first, क्या होगा देखना, थीटा का वन, वन ओवर थीटा का minus one over theta square, ये सेम ई की पावर थीटा का ई की पावर थीटा ही, ई की पावर थीटा दोनों में common, one minus one over theta square plus theta plus one over theta. अब क्या होगा इसमें देखिए, कैंसिल तो कुछ भी होता नहीं, तो ई की पावर थीटा बाहर है ही, थीटा स्क्वायर एलसीएम ले लेते हैं तो आपका ऊपर ये आ जाएगा एलसीएम लेकर के। इसी तरीके से y equal to है, इसका भी कोई भरोसा नहीं, फर्स्ट Differentiation of second, second differentiation of first, e की पावर माइनस थीटा बाहर है ही, इसकी कैलकुलेशन करेंगे। कैलकुलेशन करने के बाद देखिए क्या आता है आपका, ई की पावर माइनस थीटा यहाँ भी है यहाँ भी है, तो दोनों से कॉमन ले लिया, तो one plus one over theta square minus theta, minus लगा हुआ है, प्लस वन ओवर थीटा। क्या होगा यहाँ पर हम थीटा स्क्वायर आपका जो है यहाँ से एलसीएम आ जाएगा, तो ये आपका बनेगा। नेक्स्ट चलिए आगे, तो कैलकुलेशन देखिए इसकी, एलसीएम लेकर के आपका ये आया, सीधी वैल्यू पुट कर देनी है डी वाई और डी एक्स में, डी वाई और डी थीटा ये था और डी एक्स और डी थीटा ये था। करना क्या है ये आपको देखना है। थीटा स्क्वायर से थीटा स्क्वायर कैंसिल हो गया, क्या आया न्यूमरेटर में theta plus theta square minus theta cube plus one, denominator में क्या आया, इसको नीचे ले आएंगे ई की पावर थीटा को, तो ई की पावर टू थीटा बनेगा, तो ये आ जाएगा आपका theta plus theta square plus theta cube minus one और ई की पावर टू थीटा, ये आपका है। इससे आगे देखिए जो होगा नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, ए, ये question number eight, question number eight में दिया हुआ है if x equal to sec theta minus cos theta, y equal to sec n theta minus cos n theta, so that, ये आपको शो करना है। शो कैसे होगा ये इतना आसान क्वेश्चन है नहीं वैसे। तो x equal to x sec theta minus cos theta, तो सेक का तो हो जाएगा सेक टेन और कॉस का हो जाएगा माइनस साइन, तो ये प्लस साइन आ जाएगा। क्या हुआ देखिए, y equal to sec n theta minus cos n theta, differentiation करेंगे पावर का फिर फंक्शन का, n sec n minus one theta, sec का सेक टेन आ गया, माइनस एन आगे आ गया, cos n minus one, cos हो जाएगा माइनस साइन थीटा। इसके बाद में देखिए एन सेक एन थीटा और ये यहाँ tan theta plus n cos n minus one theta sine theta, ये कैसे आया पता चला आपको कुछ? ये इस तरीके से आया है। देखिए ये सेक की पावर एन माइनस वन है और यहाँ सेक की पावर वन है, पावर्स सेम है, बेस सेम है, पावर्स का सम कर देंगे तो वन से वन कैंसिल हो जाएगा, सेक एन थीटा आ जाएगा। इसी तरीके से यहाँ n cos n minus one theta और साइन थीटा ये आपका है ही सेम। आगे चलते हैं, देखते हैं क्या आता है। देखिए अब यहाँ पर क्या होगा, एन सेक एन थीटा और टेन थीटा, क्योंकि जो ये सेक था ये इसी में ले लिया है। अब इससे आगे देखिए, प्लस माइनस माइनस हो जाएगा plus cos n minus one theta और साइन थीटा आपका है ही। इसके बाद देखिए क्या होगा, d y और d x equal to d y और d theta over d x over d theta. तो यहाँ पर डी वाई और डी थीटा की वैल्यू ऊपर रख दी और d x over d theta की वैल्यू नीचे रख दी गई है। इसके बाद में क्या करोगे, सिंप्लीफाई करिए, कुछ होता है तो एन टेन थीटा यहाँ से कॉमन ले लिया। एन टेन थीटा जब कॉमन लिया है तो यहाँ पर तो आ जाएगा सेक एन थीटा, और यहाँ पर जब टेन कॉमन लिया साइन तो यहाँ है, कॉस नहीं है, कॉस से आपको मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, तो यहाँ पर कॉस एन थीटा हो जाएगा। ओवर जो आपका डिनोमिनेटर है टेन थीटा इसमें से कॉमन लिया, सेक थीटा टेन यहाँ से कॉमन लिया, कॉस से मल्टीप्लाई होगी, कॉस हो जाएगा ये। यहाँ टेन से टेन कैंसिल हुआ, एन क्या होगा sec n theta plus cos n theta over sec theta plus cos theta, ये आपका आ जाएगा। अब देखिए ये x square plus four, x का स्क्वायर, एक्स की वैल्यू इसका स्क्वायर प्लस फोर लिख दिया, डी वाई और डी एक्स का स्क्वायर ये लिख दिया। सिंप्लीफाई करिए, ये सिंप्लीफाई हो चुका है। इसके बाद में ये आपका टू है यहाँ जैसा भी कुछ है। इससे आगे क्या बनेगा, sec square theta plus cos square theta plus two आपका ये बन जाएगा, sec square theta plus cos square theta minus two आएगा, फिर है यहाँ प्लस फोर, तो इस वजह से ये नहीं लिखा है। तो sec square theta plus cos square theta minus two sec theta cos theta plus four, ऐसे यहाँ पर जो कुछ है वो यही है। अब करना क्या है, इससे आगे देखते हैं। आगे जब देखोगे आपको पता चलेगा। Sec square theta plus cos square theta plus two का होल स्क्वायर बन जाएगा यहाँ तक ये। इसके बाद में n sec n theta plus cos n theta और sec theta plus cos theta का होल स्क्वायर, ये आपका परफेक्ट स्क्वायर, ये आपके स्क्वायर अलग अलग कर लिए सभी के। यहाँ पर n square sec n theta plus cos n theta का स्क्वायर, और यहाँ पर sec theta plus cos theta का स्क्वायर है, और ये क्या है sec theta plus cos theta का ये भी स्क्वायर है, तो इससे ये क्या हो जाएगा, ये कैंसिल हो जाएगा। तो यही आपका आया, क्या हुआ n square sec n theta minus कॉस एन थीटा का होल स्क्वायर अपनी तरफ से प्लस फोर, जब आप इसे खोलोगे तो अंदर यही आएगा। इसके बाद में देखिए एन स्क्वायर, और ये जो वाई, ये जो वैल्यू है ना, ये वाई की वैल्यू है, तो वाई स्क्वायर प्लस फोर ये आ चुका है आपका। ध्यान से देखिए, ये आपका था क्या डिफ्रेंसिएशन, किसका डिफ्रेंसिएशन था ये, ध्यान से देखिए। लेफ्ट हैंड साइड हमें किसके इक्वल करनी थी, राइट हैंड साइड के, तो लेफ्ट हैंड साइड को हम लेकर के चले, राइट हैंड साइड हम हमने सॉल्व करा दी। ऐसे आपको करना है। देखिए नेक्स्ट, ये है आपका if x equal to one plus log t over t square comma y equal to three plus two log t over t, t greater than zero, then show that. तो ये आएगा, ये प्रूव करना है। एक्स की value quotient rule, denominator differentiation of numerator minus numerator differentiation of denominator square of denominator. Simplify किया, लॉग टी का one over t, first differentiation of second plus second differentiation of first. इसके बाद में देखिए आपका ये आ जाएगा। आगे चलते हैं, करते हैं सॉल्व इसे। देखिए यहाँ से टी कॉमन आया, टी से एक टी कैंसिल हो जाएगा यहाँ थ्री बार, क्या आएगा one plus two log t और टी क्यूब, ये आया। उसके बाद में देखिए y equal to three plus two log t, three plus two log t over t, t greater than zero है, first differentiation of second minus second. अब यहाँ देखिए पहली बात ये दिया हुआ था आपका y equal to three plus two log t over t, तो ये फॉर्म है आपकी p upon q form, सीधी सी बात है। ये जो है आपके प्रोडक्ट में नहीं है, ये आपका p upon q की फॉर्म है और यहाँ पर आपका कोसाइंट रूल लगेगा। तो denominator differentiation of numerator minus numerator differentiation of denominator square of denominator, t से यहाँ टी आपका कैंसिल हो ही जाएगा, तो यहाँ आया two minus three minus two log t over t square. अब आपको करना क्या है, देखिए माइनस का थ्री प्लस का टू माइनस का वन आ जाएगा, माइनस का टू लॉग टी है ही, माइनस माइनस प्लस हो जाएगा ओवर टी स्क्वायर। तो ये डी वाई और डी टी आया, यहाँ से डी वाई डी एक्स जब आप निकालोगे, d y d t over d x over d t करके तो इसको मल्टीप्लाई करें, कैंसिल हो रहा है तो कैंसिल करें, इससे ये क्या हो जाएगा कैंसिल हो जाएगा, टी स्क्वायर से ये टी बार कैंसिल होगा और इससे ये कैंसिल हो जाएगा, तो ये टी इसका आंसर आ गया। क्या आ गया टी इसका आंसर। आगे देखते हैं लेफ्ट राइट क्या है। देखिए Left hand side, left hand side में क्या था, y d y और d x, y d y और डी एक्स उसी पर है और ये उसकी टी से टी कैंसिल हो जाएगी। उसके बाद में राइट हैंड साइड देखिए, two x into d y d x का whole square plus one, two x तो चलो है ही, एक्स की वैल्यू आपके पास है, डी वाई और डी एक्स के होल स्क्वायर और करना है तो डी वाई और डी एक्स का होल स्क्वायर और कर देंगे तो क्या आएगा आपका, ये आ जाएगा। करना क्या है, टू वन जा टू और वन थ्री हो जाएगा, प्लस टू लॉग टी यहाँ से आ जाएगा और भैया टी स्क्वायर से टी स्क्वायर आपका कैंसिल हो जाएगा, ये है। इससे आगे देखिए क्या करना है, फिर सुन लो, टू वन जा टू, टू और वन थ्री हो गया और टू लॉग टी हो गया और ये टी स्क्वायर से टी स्क्वायर कैंसिल हो गया। From equation first and second जो ये साइड थी ये इसी के क्या हो गई, इक्वल हो चुकी है। तो लेफ्ट साइड राइट साइड के इक्वल हो चुकी है। फ्रॉम फर्स्ट एंड सेकंड ये आपका क्वेश्चन भी प्रूव हो चुका है। तो स्टूडेंट्स ये था आज का वीडियो और एक्सरसाइज 7.7 आपकी कंप्लीट हो चुकी है पैरामेट्रिक फंक्शन वाली। जब आपके दो फंक्शन दिए हुए हों, एक एक्स में और एक आपका वाई में दिया हुआ हो, तो वहाँ से दोनों फंक्शनों का डिफ्रेंशिएशन अलग-अलग किया जाता है। डी वाई ओवर डी एक्स निकालने के लिए डी वाई वाला फंक्शन ऊपर रखा जाता है, डी एक्स वाला फंक्शन नीचे रखा जाता है और फिर उसका कैलकुलेशन कर दी जाती है और उसके बाद में आपके सारे क्वेश्चन आते चले जाएंगे। स्टूडेंट्स वीडियो कैसा लगा? यदि वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर देना। Thank you.